मन्च पर उपस्तित राजस्तान के राजपाल श्रिवान कलराज मिश्र जी, केंद्री मंत्री श्री नितिन गड़करी जी, अर्जुन बेगभाल जी, गजेंद्र शेखावज जी, कैलाज चोधरी जी, संसद में मेरे साथीगण, विदायगण, और राजस्तान के मेरे पैरे भाई और बहनों, वीरों की धर्ती राजस्तान को मेरा कोटी-कोटी नमन, ये धर्ती बार-बार, जो विकास से समर्पित लोग हैं, उनकी प्रतिक्षा करती हैं, बुलावा भी भेजती हैं, और मैं देश की और से विकास की नई-नई सोगात, इस विर धरा को उसके चरणों में समर्पित करने के लिए निरंतर प्रयास करता हूँ, आज यहां विकानेर और राजस्तान के लिए 24,000 करोड रुपिय की विकास परियोजनाओं का लोकारफण हुआ है, राजस्तान को कुछी महिने के भीतर में दो-दो आधुनिक सिक्स लैन एक्सप्रेस वे मिले हैं, फरिवरी महिने में मैंने दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस कुरिडोर की उसके दिल्ली दोसा लाचोड सेक्शन का लोकारफण किया था, और आज यहां अमरत्सर जामनगर एक्सप्रेस वे के 500 किलोमेटर सेक्शन को देश को समर्पित करने का सवभाग मिल रहा है, यानि एक तरह से एक्सप्रेस वे के मामले में राजस्तान ने डबल सेंचुरी मार दी है, साथियों, आज दिन्डियोबल एनरजी की दिशा में राजस्तान को आगे ले जाने के लिए ग्रीन एनरजी कोरिडोर का भी लुकारफण हुआ है, विकानेर में E.S.I.C. अस्पताल का काम भी पुरा हो गया है, मैं इन सभी विकास कारियों के लिए विकानेर और राजस्तान के लोगों को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ, साथियों, कोई भी राज्य विकास की दोड़ में आगे तब निकलता है, जब उसके सामर्थ की, उसकी संभावनाओं की सही पहचान की जाए, राजस्तान तो अपार सामर्थ और संभावनाओं का केंद्र रहा है, राजस्तान में विकास की तेज रप्तार भरने की ताकत है, इसलिए हम यहां record निवेश कर रहे हैं, राजस्तान में अवधियो की विकास के अपार संभावनाı है, इसलिए हम यहां connectivity के infrastructure को high-tech बना रहे हैं, तेज रप्तार एक्स्प्रेस वे और रेल्वे से पूरे राजस्थान में परियतन से जुड़े अवसरों का भी विस्तार होगा इसका सबसे बड़ा लाब यहां के युवाओं को होगा राजस्थान के बेटे बेटियों को होगा साथियों आज जिस ग्रीन फ्रील्ड एक्स्प्रेस वे का लोकारपन हुआ है यह कोरिडोर राजस्थान को हर्याना पंजाब गुजराथ और जम्मु कश्मीर से जोड़ेगा जामनगर और कंडला जैसे बड़े कॉमर्शियल सीपॉर्ट भी इसके जरिये राजस्थान और विकानेर से सीधे जुड़ जाएंगे एक तरब जहां बिकानेर से अमर्शर और जोड़पूर की दूरी कम हो जाएगी तो वहीं जोड़पूर से जालोर और गुजरात की दूरी भी गड़ जाएगी इसका लाप इस पूरे छेत्र के किसानों और व्यापारियों को बड़े पैमाने पर मिलेगा यानि एक तरब से ये एक्सप्रेस वे पूरे पस्तिमी भारत को उसके ओधियों की कतिविजियों को नई ताकत देगा खास कर देश की ओईल फिल्ड रिफाइनरी इसके जरिये जुड़ेगी सप्लाइ चेंज मजबूत होगी और देश को एक आर्थिक्स रप्तार मिलेगी साथियों आज यहां विखाने रतंगर रेल लाइन के दोरी करण का काम भी प्राणभ हुआ है हमने राजस्तान में रेलिवे के विकास को भी अपनी प्राश्पिक्ता में रखा है 2004 से 2014 के बीच राजस्तान को रेलिवे के लिए हर साल अवसतन एक हजार करोड रुपे से भी कम मिले थे जबकि हमारी सरकार ने राजस्तान में रेलिवे के विकास के लिए हर साल अवसतन करीब करीब 10 हजार करोड रुपे दिये आज यहाँ तेज रप्तार से नई रेल लाइने बीच रही है, रेलवेट ट्रेक्स का तेजी से विद्धूति करन हो रहा है, साथियों इंफ्रास्रेक्टर के इस विकास का सबसे ज़्यादा फाइदा छोटे व्यापारियों और कुटी रुद्योगों को मिलता है, विकानेर तो अचार, पापड, नमकीन और से तमाम उत्पादों के लिए पूरे देश में प्रसिद्ध है, कनेक्टिविटी और और अच्छी होगी, तो यहाँ के कुटुरुद्योग कम लागत में अपना माल देश के कौने-कौने तक पहुँचा पाएंगे, देश स्वाचियों को भी विकानेर के स्वाधिष्ट उत्पादों का आनंद जादा आसानी से मिल पाएगा, साथियों, बिते नव वर्षों में हमने राजस्तान के विकास के लिए हर संभव प्रयास किया है, जो बॉर्डर रिकला इलाके दसकों से विकास से वंचित थे, उनके डेवलप्मेंट के लिए हमने वाइबरेंट विलेज योजना शुरू की है, हमने सिमान गाउं को देश का पहला गाउं गोशित किया है, इससे इन छेत्रों में विकास हो रहा है, देश के लोगों को भी सिमान खेत्रों में जाने की दिल्टस्थ भी बढ़ रही है, इससे बॉर्डर पर बसे खेत्रों में भी विकास की नहीं उर्जा पहुंची है, साथियों हमारे राजस्तान को साला सर्बाला जी और कर्णी माता ने इतना कुछ दिया है, इसलिए तो विकास के मामले में भी सबसे उपर होना चाहिए, आज भारत सरकार इसी भावना के साथ लगातार विकास के कामों को बल दे रही हैं, पूरी ताकत जौंक रही है, मुझे विश्वास है, हम सब साथ मिलकर राजस्तान के विकास को और भी तेजगती से आगे बढ़ाएंगे, मैं फिर एक बार आप सब को बहुत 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 धन्यवाद,